Hello friends, Saral astrology course की 57th class में मैं bindu shangari आप सभी का स्वागत करती हूँ। आज मैं आपको जानकारी देने वाली हूँ शनि ग्रह की। शनि ग्रह अगर लगन या प्रथम भाव में हो तो उसका क्या महत्व होता है, ऐसे व्यक्ति की विशेषताएं और स्वभाव कैसा होता है। वैदिक ज्योतिष में शनि ग्रह का बहुत महत्व है। शनि महाराज के विषय में आम धारणा है कि ये लोगों को केवल दुख देते हैं, लेकिन सच्चाई ऐसी नहीं है। सच तो ये है कि शनिदेव महाराज व्यक्ति को उनके कर्मों के अनुसार फल देते हैं, इसलिए उन्हें कर्म फलदाता के नाम से भी जाना जाता है। शुभ कर्मों के परिणाम स्वरूप शनिदेव महाराज व्यक्ति को सफलता, समाज में प्रतिष्ठा और धन संपत्ति से भरपूर करते हैं। हिंदू ज्योतिष में शनि ग्रह को आयु, दुख, रोग, पीड़ा, विज्ञान, तकनीक, लोहा, तेल, कर्मचारी, सेवक, जेल, वृद्ध, वायु प्रधान, तमोगुणी, कानून, तंत्र मंत्र यंत्र आदि का कारक ग्रह माना जाता है। शनि का गोचर एक राशि में ढाई वर्ष तक रहता है, जिसे ज्योतिष भाषा में ढैया कहते हैं। नौ ग्रहों में शनिदेव ग्रह सबसे मंद गति के या धीमी गति से चलने वाले ग्रह माने जाते हैं। शनि की दशा साढ़े सात वर्ष की होती है, जिसे शनि की साढ़े साती भी कहा जाता है। शनि ग्रह अगर लगन या प्रथम भाव में बैठकर उच्च के हों, मजबूत स्थिति में हों, शुभ ग्रहों से दृष्ट हों, तो ऐसे शनि व्यक्ति को कर्मशील और न्यायप्रिय बनाते हैं। इनके शुभ प्रभाव से व्यक्ति को हर काम में सफलता मिलती है। ये व्यक्ति को धैर्यवान और स्थिर विचारों वाला बनाते हैं। इनके शुभ प्रभाव से व्यक्ति की उम्र में वृद्धि होती है। ऐसे व्यक्तियों को शनि से जुड़े कार्य करने से लाभ की प्राप्ति होती है, जैसे ऑटोमोबाइल बिजनेस, धातु से संबंधित व्यापार, फैक्ट्री, कोयले की खान, केमिकल प्रोडक्ट्स, लोहा, काली वस्तुओं का व्यापार इत्यादि। यही अगर शनि देव ग्रह लगन या प्रथम भाव में बैठकर कमजोर स्थिति में हों, नीच के हों या शुभ ग्रहों से दृष्ट ना हो, तो ऐसे व्यक्ति आलसी, रोगी, गरीब, बुरे काम करने वाले हो सकते हैं। ऐसे व्यक्ति अपने पिता के प्रति आज्ञाकारी नहीं होते। पीड़ित शनि व्यक्ति के जीवन में परेशानियां पैदा कर सकते हैं। ऐसे व्यक्तियों को जेल या दुर्घटनाओं जैसी स्थितियों का सामना भी करना पड़ सकता है।
जीवन के 36 वर्ष के बाद ही स्थिरता आ पाती है। पीड़ित शनि वैवाहिक जीवन को भी प्रभावित करते हैं और ये शरीर से संबंधित बीमारियां जैसे कैंसर, अस्थमा, चर्म रोग, पैरालिसिस, फ्रैक्चर आदि भी दे सकते हैं। शनि के अशुभ प्रभाव से बचने के लिए शनि के कुछ उपाय बता रही हूँ जो कि सहायक हो सकते हैं। ये उपाय इस प्रकार हैं। पहला उपाय, शनिवार के दिन काले और नीले रंग के कपड़े ना पहने। दूसरा उपाय, शनिवार के दिन काली चीज़ें जैसे काला कपड़ा, काली सरसों, साबुत उड़द, लोहा, तेल आदि का दान करें या किसी ज़रूरतमंद इंसान को दें। तीसरा उपाय, शनिदेव की उपासना करें। शनिवार के दिन शाम को पीपल के पेड़ के नीचे सरसों के तेल का या तिल के तेल का दिया अवश्य जलाएं। चौथा उपाय, यदि आप शनि की ढैया या साढ़े साती से परेशान हैं तो इस मंत्र का सवा लाख जाप करें। रोज दस माला लगातार 125 दिन के लिए करें। मंत्र इस प्रकार है, ओम शम शनिश्चराय नमः। पांचवा उपाय, बजरंग बली की साधना करने से भी शनिदेव से जुड़ी दिक्कतें समाप्त हो जाती हैं। इसलिए प्रतिदिन हनुमान चालीसा या सुंदर कांड का पाठ अवश्य करें। छठा उपाय, आटे की गोलियां बनाकर मछलियों को खिलाएं। सातवां उपाय, शनिदेव की कृपा पाने के लिए अपने माता-पिता या घर के बुजुर्गों का मान सम्मान अवश्य करें, उनका आशीर्वाद अवश्य लें। इन सारे उपायों को श्रद्धा भाव से करने से शनिदेव महाराज की कृपा अवश्य प्राप्त होती है। तो फ्रेंड्स, ये तो थी मेरी आज की क्लास। नेक्स्ट क्लास में आपको जानकारी दूंगी राहु ग्रह की। राहु ग्रह अगर लगन या प्रथम भाव में हो तो उसका क्या महत्व होता है, ऐसे व्यक्ति की विशेषताएं और स्वभाव कैसा होता है। मेरी इस क्लास को इतने अच्छे से सुनने और समझने के लिए मैं bindu shangari आप सभी का धन्यवाद करती हूँ।